हाँ हाँ यह राग समुद्री जानती है और कोई खत्रा महसूस होने पर यह कभी हो राती है वा कभी जहकती है लाउंफिश है ना और यह डॉल्फिन हमारे स्मार्ट जोन से भी साधा स्मार्ट है यह अपनी आवाज का इस्तिमाल सोनार की तरह करके एक्तम सही दिशा में दैर करती है जी हाँ इमेल या वाट्सअप से भी तेज मूंगा चट्टाने यानि कोरल रीफ दुनिया की सबसे विविद एकोसिस्टम में से है इन चट्टानों को अक्सर समुद्र के वर्शावन कहा गया है आएं समुद्र में वर्शा अचीब बात है ना अरे दरसल इनका ना के संतुलक को बनाए रगते हैं और हमारे इकोसिस्टम का एक बहुत ही महतवपूण हिस्सा है और पानी में आक्सीजन बनाकर हमारा अस्तित्व बनाए रखता है इन समुद्रों में पहुचने वाली सूरज की रोश्णी की मात्रा के हिसाब से उन्हें तीन शेत्रों या परतों में बाटा गया है सता के सबसे नजदीक वाली परत को यूफोटिक जोन या संगलाइट जोन कहा जाता है जाहिर है कि यहां सूरज की सबसे जादा रोश्णी पहुचती है और लब्य प्रतिशत समुद्री जीवन इसी परत में मौझूद है अगली गहरी परत को इस पॉटिक जोन या ट्वाइलाइट जोन कहा जाता है इस परत तक सूरज की सिर्फ एक प्रतिशत रोश्णी पहुचती है जो गौधों के जिन्दा रहने के लिए काफी नहीं है तीसरी और सबसे गहरी परत एफोटिक जोन या मिटनाइट सोन है यहां सूरज की रोश्णी बिल्कुल नहीं पहुचते यह परत पुरी तरह से अंधेरी और ठंडी होती है बिल्कुल किसी होरर पूवी के सीन जैसे यह कई जगा पर इतनी गहरी होती है कि यहां आसानी से माउंट वेवरेस जैसे उचे पहाड भी समा सकते है और इसकी सबसे गहरी जगा है प्रशांक महा सागर में मरियाना ट्रेंच महा त्वीबी तटों के साथ दगे उतले समुदरी के लाकों तक पहुचना आसान है लेकिन यह समुदर का सिर्फ तर्स प्रतिशन है समुदर की कहराई जितनी बढ़ती जाती है उतने ही वहां के हैरत अंगेज जीफ जिन तक पहुचना मुच्किल होता जाता है यह समुदरी जीफ पहले तो अपनी खुक्सूरती से आपको जलते हैं और पिर अचानक एक भदरनाथ रूप लेहते हैं जिन से बचना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किल है और यह क्या? अचानक यह रोशनी कहां से आए? ओहू! यह तो जलिफिश का जुन्ड है और फिर यही रोशनी उन्हें बेरहमी से तबोच कर उनका शिकार करके अंधेरे में वापस गायब हो जाए लेकिन सभी शिकारियों को छलावे से लुभाना नहीं पड़ता सबसे घातक शिकारियों में से है शार्क जैसे ग्रेट वाइट और टाइगर शार्क शार्क आंत और पर जूरस धलने के बाद अंधेरे में शिकार पित्कलती है समुद्री जीवों का यमराज बंकर आज तक शार्क की 500 से जादा पजाथियों का बता चल चुड़ा है ये हर तरह के खुले महासागरों गये मुंगे की चटानों में आर्क्तिक की बर्व के नीचे और समुद्र की अंधेरी गहराईयों में बाई जाती है और ये है समुद्री घोड़ा जो तबड़क तबड़क नहीं चप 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 करता है यानि तोड़ता नहीं तैरता है हमने इन समुत्रों के बारे में बहुत कुछ जाना है पर अभी भी बहुत कुछ जानना पाकी है ये साकर गहरे और विशाल धंडी और अंधेरे में डुबे रूते हैं इन गहराईयों में पनपने वाली सत्रा हजार से अधिक बजादिया मानो किसी कलपना से कम नहीं है इन विशाल सागरों के इकोसिस्टम इनके बाहर तक पहले हैं खारे पादी की खाडियां, समुत्रों, समुत्र तटों और नमकीन दलदली इलागों तक मानव जाती दशकों से प्लास्टिक, सहरीले रसायन, तेल और ऐसी कई चीजों को पानी में बहा कर समुत्रों को नुक्सान पहुचा रही है कई समुत्री जीवों या मचलियों की दर्दना, मौत और उनकी इस तड़पता सिम्मेदार हमारी मानव जाती ही पिछले कुछ दशकों में वैग्यानी पैमाने पर सामने आए खत्रों में से एक बड़ा जलवायूत परिगल पढ़ा है जिससे महसागर कर्म हो रहे हैं और ग्रीन हाउस गैसों की अधिपता और ऑक्सीजन की कमी के कारण इन समुत्रों का अम्वी करण हो रहा है सागरों के इस तरहां कर्म होने से पानी का स्तर बढ़ गया है और पर्फ की चादर पिखल रही है इस गुनाश्कारी पढ़नाव के परिगाम स्वरू समद्री जीवन खत्म हो रहा है और पूरे एकोसिस्टम के लिए ऐसे खतरनाथ हाला हम भी पैदा कर रहे हैं हमारी आने वाली पीडी का भवश्य इस बात पर निर्भर करता है कि क्या हम आज अपने निजी जीवन से प्लास्टिक को हटाने जैसा छोटा ख़दम उठा सकते हैं या फिर हम बड़े स्तर पर सक्त नियम बनाकर उन्हें लागू करें जिससे समुत्री संसाथनों का दोहन और प्रदूशन कम हैं याद रखिए बात हमारे अस्तित्व की है तो बदलाओ की शुवात भी हमें ही करते हो